Hello friends, welcome to English literature guide. आज हम डिस्कस करेंगे वेद व्यास जी की लिखी epic poem Mahabharata. Ved Vyas ji Mahabharata में हुए इवेंट्स के विटनेस भी हैं एंड Mahabharat के न्यूमरस कैरेक्टर्स में से एक हैं। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं और जानते हैं महर्षि वेद व्यास जी के बारे में। वेद व्यास जी का रियल नेम था कृष्ण द्वैपायना व्यास। कृष्णा इसलिए क्योंकि उनका कॉम्प्लेक्शन डार्क था, द्वैपायना इसलिए क्योंकि इनका बर्थ एक द्वीप मीन्स आइलैंड पर हुआ था। बाद में इन्हें वेद व्यास कहा जाने लगा क्योंकि इन्होंने वेदों को क्लासीफाई किया। इनके फादर का नाम था ऋषि पराशर एंड मदर का नाम सत्यवती था। बात करते हैं Mahabharata के टेक्स्ट की। epic poem Mahabharata का टेक्स्ट तीन स्टेजेस में डेवलप हुआ। फर्स्ट स्टेज की स्टोरी कुछ इस तरह है। कुरुक्षेत्र वॉर ख़त्म हो चुका था जिसमें पांडवों की जीत हुई और कौरवों की हार। हस्तिनापुर में किंग युधिष्ठिर रूल कर रहे थे और वेद व्यास हिमालयाज में मेडिटेशन कर रहे थे। तो उन्हें एक विजन दिखाई दिया जिसमें लॉर्ड ब्रह्मा ने उनसे भरत डायनेस्टी की स्टोरी को लिखने के लिए कहा, क्योंकि व्यास जी ने तो इसे खुद विटनेस किया था। व्यास जी लिखने के लिए अग्री हो गए, लेकिन उन्होंने ब्रह्मा जी से कहा कि वो इतनी ह्यूज टास्क को अकेले कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। सो ब्रह्मा जी ने कहा कि इसे पूरा करने में लॉर्ड गणेशा उनकी हेल्प करेंगे। इस तरह भरत डायनेस्टी की स्टोरी को फर्स्ट स्टेज में वेद व्यास जी ने नरेट किया एंड लॉर्ड गणेशा ने लिखा। इस कंपोजिशन का नाम जया था। जया मीन्स विक्ट्री और इस वर्जन में टोटल 8800 वर्सेस थे। इसके अलावा वेद व्यास जी ने 8800 वर्सेस अपने डिसाइपल्स को भी नरेट किए। इन डिसाइपल्स में से एक थे वैशंपायना। सेकेंड स्टेज, अब हस्तिनापुर पर किंग परीक्षित रूल कर रहे थे। परीक्षित अभिमन्यु के बेटे थे और अर्जुन के ग्रैंडसन थे। अब होता यह है कि परीक्षित की डेथ हो जाती है स्नेक तक्षक के डसने से। सो उस स्नेक से रेवेंज लेने के लिए किंग परीक्षित का सन जन्मजया सभी स्नेक्स को ख़त्म करने के लिए एक सेक्रीफाइस परफॉर्म करने का डिसाइड करता है। इस सेक्रीफाइस के लिए वो सभी बड़े बड़े सेजेस को इनवाइट करता है, जिनमें सेज व्यास भी थे। सेज व्यास अपने डिसाइपल वैशंपायना के साथ हस्तिनापुर जाते हैं। सेक्रीफाइस के दौरान ही किंग जन्मजया रिक्वेस्ट करते हैं कि सेज व्यास उन्हें उनके एंसेस्टर्स के बारे में बताएं। व्यास स्टोरी नरेट करने के लिए अपने डिसाइपल वैशंपायना से कहते हैं। अब वैशंपायना जो स्टोरी सुनाते हैं उसमें होते हैं 23,000 वर्सेस और इस वर्जन को विजया कहा गया। जब वैशंपायना जन्मजया को ये स्टोरी सुना रहे थे तब वहाँ उग्रश्रवा सौती नाम का एक फेमस स्टोरी टेलर भी प्रेजेंट था। उग्रश्रवा भरत डायनेस्टी की इस स्टोरी से बहुत इन्फ्लुएंस्ड हुआ और उसने पूरी स्टोरी को एक बार में सुनकर याद कर लिया। नेक्स्ट है थर्ड स्टेज। उग्रश्रवा हस्तिनापुर से एक नैमिषा नाम के फॉरेस्ट में जाते हैं जहां उन्हें सेज सौनका और उनके कुछ साथी सेजेस मिलते हैं।
उग्रश्रवा इन्हें अपनी जर्नी के बारे में बताते हैं और ये भी कि उन्होंने वैशंपायना से भरत डायनेस्टी की स्टोरी सुनी। ये सेजेस रिक्वेस्ट करते हैं कि उग्रश्रवा उन्हें भी वो स्टोरी सुनाए। उग्रश्रवा उन्हें स्टोरी सुनाते हैं और इस बार इस स्टोरी में एक लाख वर्सेस थे और उग्रश्रवा के इस वर्जन को epic poem mahabharata कहा गया। उग्रश्रवा को श्री कृष्ण के बड़े भाई बलराम से ये वरदान मिला था कि वो वेद पुराण के स्पीकर बनेंगे और उनकी मेमोरी के साथ सभी सेंसेस बहुत स्ट्रॉन्ग होंगे। इसी वजह से उग्रश्रवा एक ही बारी में वैशंपायना की स्टोरी सुनकर याद कर लिए थे। Mahabharat में महा का मीनिंग होता है ग्रेट एंड भारता का मीनिंग होता है स्टोरी। अब कुछ फैक्ट्स एंड मिथ्स की बात करते हैं। Mahabharat से जो वेद व्यास जी की कंपोजिशन है, इस पर सभी स्कॉलर्स एंड हिस्टोरियंस अग्री करते हैं। बट इस एपिक को वेद व्यास जी ने नरेट किया और लॉर्ड गणेशा ने लिखा, इस बात पर सब अग्री नहीं करते हैं। हिस्टोरियंस एंड स्कॉलर्स इस बात पर अग्री करते हैं कि Mahabharat पहले ओरल एपिक था और ओरली ही जनरेशन टू जनरेशन पास होता रहा। कई सेंचुरीज़ के बाद इसे संस्कृत में कंपाइल किया गया, बट ओरिजिनली ये सेज वेद व्यास की ही कंपोजिशन मानी गई है और इसकी कंपोजिशन डेट पॉसिबली 1000 BCE मानी गई है। आपने ये भी नोटिस किया होगा कि जब वेद व्यास ने Mahabharata को कंपोज किया तो इसमें ओनली 8800 वर्सेस थे एंड फाइनल स्टेज तक आते आते इसमें एक लाख वर्सेस हो गए। इसका आंसर हिस्टोरियंस इस तरह देते हैं कि Mahabharat के टेक्स्ट डेवलपमेंट में उन्हीं का कंट्रीब्यूशन है जो इसके इवेंट्स को जानते थे और उन्हें ऑलरेडी इसके इवेंट्स के बारे में नॉलेज थी, इसलिए जब आगे एपिक का ओरल ट्रांसमिशन हुआ तब फर्दर इन्फॉर्मेशन इवेंट्स के साथ ऐड होती रही और एपिक और ज़्यादा कॉम्प्लेक्स और और ज़्यादा लेंथी होता गया। Mahabharat में अराउंड 18 बुक्स हैं जिन्हें पर्वा कहा गया है और इन बुक्स की भी कई सब बुक्स हैं, लेकिन इन बुक्स में श्री कृष्णा की लाइफ को कवर नहीं किया गया है। इसके लिए अलग से हरिवंश पर्व है। भागवत गीता को भी बाद में ऐड किया गया। ये तो हम सभी जानते हैं कि Mahabharat दो रॉयल फैमिलीज़ के बीच टसल के बारे में है, बट एक्चुअल में Mahabharat की स्टार्टिंग रॉयल कोर्ट्स से नहीं होती। Mahabharat के फर्स्ट पेज में नैमिषा फॉरेस्ट में सिचुएटेड एक हर्मिटेज के बारे में लिखा है, जिसमें कई सेजेस गैदर हुए हैं एक ऐसे रिचुअल को परफॉर्म करने के लिए जिसकी ड्यूरेशन ट्वेल्व ईयर्स है। इनमें हेड सेज सोनका कुलपति थे। इसी दौरान वहाँ एक फेमस स्टोरी टेलर उग्रश्रवा सौती आता है। उग्रश्रवा इन सेजेस को वेद व्यास के डिसाइपल वैशंपायना से भरत डायनेस्टी की स्टोरी के बारे में बताता है। वो कहता है कि वैशंपायना ने ये स्टोरी अर्जुन के ग्रेट ग्रैंड सन जन्मजया को सुनाई थी, जिसे अपने फादर परीक्षित की डेथ की वजह से राजा बनना पड़ा। किंग परीक्षित की डेथ एक पाइथन के स्टिंग से हुई थी।
इसलिए किंग जन्मजया ने सभी स्नेक्स को सेक्रीफाइस करने के लिए एक रिचुअल परफॉर्म करवाने का डिसाइड किया, जिसके लिए बहुत से फेमस सेजेस को बुलाया गया था। इनमें से एक सेज वेद व्यास भी थे और उनके डिसाइपल वैशंपायन भी थे। किंग जन्मजया वेद व्यास से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो उन्हें उनके एंसेस्टर्स के बारे में बताए। इसलिए वेद व्यास अपने डिसाइपल वैशंपायना को कहते हैं भरत डायनेस्टी में हुए इवेंट्स को डिस्क्राइब करने के लिए। ये जानकर हेड सेज सोनका कुलपति रिक्वेस्ट करते हैं उग्र श्रवा से कि वो उन्हें भरत डायनेस्टी की स्टोरी सुनाएं और उग्र श्रवा उन्हें Mahabharat की स्टोरी सुनाने लगते हैं, जिसमें उग्र श्रवा सबसे पहले डिस्कस करते हैं Mahabharat का फैमिली ट्री। इसके अलावा भी और बहुत सी डिटेल्स नरेट करते हैं, मगर हम ओनली इम्पोर्टेंट पर्सनैलिटीज़ पर ही बात करेंगे। जो जनरेशन ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल नहीं थी हम उन्हें स्किप कर देंगे। पहले नंबर पर हैं ऋषि अत्रि और उनकी वाइफ अनुसुईया। इनका जिक्र रामायणा में भी मिलता है। ऋषि अत्रि के फादर लॉर्ड ब्रह्मा थे। ऋषि अत्रि के तीन बेटे थे, दत्तात्रेय, चंद्रमा मीन्स मून जिन्हें सोमा भी कहा गया, और दुर्वासा। उस टाइम सोसाइटी फोर क्लासेस में डिवाइडेड थी, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। बट कौन क्या बनेगा इस पर बाउंडेशन नहीं थी। ऋषि अत्रि के बेटे चंद्रमा ऑल्सो नॉन एज सोमा ब्राह्मण ना बनकर क्षत्रिय बने। इनकी आगे की जनरेशन्स को चंद्रवंशी कहा गया। फिर चंद्रमा से बुध, बुध से पुरूरवा, पुरूरवा से आयु, आयु से नहुष और नहुष से ययाति का बर्थ हुआ और इसी सीक्वेंस में थ्रोन इनहेरिट हुई। किंग ययाति ने देवयानी और शर्मिष्ठा से शादी की। अब यहाँ हम पहले क्वीन देवयानी से स्टार्ट हुई रेस के बारे में बात करते हैं। देवयानी के एक बेटे का नाम था यदु और इन्हीं से यादव रेस स्टार्ट हुई। इसी लाइनेज से श्री कृष्ण बिलोंग करते थे और पांडवों की मदर कुंती भी इसी फैमिली लाइन से बिलोंग करती थी। कुंती श्री कृष्ण के फादर वासुदेव की सिस्टर थी। अब बात करते हैं शर्मिष्ठा के बेटों की। शर्मिष्ठा के एक बेटे का नाम पुरु था और पुरु के जो बेटा हुआ उनका नाम था दुष्यंत। कालिदास जी की लिखी अभिज्ञान शकुंतलम दुष्यंत और शकुंतला की लव स्टोरी का मॉडिफाइड वर्जन है। किंग दुष्यंत ने शादी की शकुंतला से और भरत का बर्थ हुआ। किंग भरत बहुत पावरफुल थे। किंग भरत के रूल के टाइम एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट होती है। राजा भरत के बेटों में से कोई भी रूल करने के काबिल नहीं था, तो राजा भरत एक भारद्वाज नाम के ब्राह्मण को अडॉप्ट कर उसे अपना क्राउन प्रिंस मीन्स युवराज डिक्लेयर करते हैं। बट भारद्वाज राजा भरत की डेथ के बाद खुद रूल नहीं करते और अपनी जगह अपने बेटे भुमन्यु को राजा बनाते हैं। भुमन्यु के बाद हस्तिन राजा बनते हैं। राजा हस्तिन ने हस्तिनापुर को अपनी कैपिटल बनाया। ये सब नाम आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है। एक्सप्लेनेशन में इन्हें इसलिए यूज़ किया है ताकि एक फ़्लो बने और प्लॉट में कोई डाउट ना रहे। राजा हस्तिन के बाद इस डायनेस्टी में पॉपुलर किंग हुए कुरु और कुरु के बाद शांतनु।
बात करते हैं शांतनु की। राजा शांतनु ने गंगा से शादी की। गंगा ने शांतनु से इस कंडीशन पर शादी की कि शांतनु उनके एक्शंस पर कभी क्वेश्चन नहीं करेंगे। जिस दिन उन्होंने कोई क्वेश्चन किया, क्वेश्चन का आंसर देकर वो उन्हें छोड़कर चली जाएंगी। शांतनु ये शर्त मान जाते हैं और दोनों की शादी हो जाती है। गंगा इस शादी से होने वाले सात बेटों को one by one Ganga river में डुबा देती हैं और सातों बार शांतनु गंगा को ऐसा करते हुए चुपचाप देखते रहते हैं और कोई क्वेश्चन नहीं करते। लेकिन जब गंगा उनका आठवां बेटा भी डुबाने जा रही होती हैं तो उनसे रहा नहीं जाता और वो पूछ ही लेते हैं कि वो ऐसा क्यों कर रही हैं। गंगा कहती हैं कि ऐसा करके उसने इन सातों को सेज वशिष्ठ से मिले अर्थ पर बोर्न होने के कर्स से फ्री करवाया है और इस आठवें के साथ भी वो यही करने जा रही थी, बट उनके इस आठवें बेटे की किस्मत में शायद कुछ और ही लिखा है, इसीलिए अब वो इसे रिवर में ना डुबाकर अपने साथ ले जाएंगी और उसे किंग की थ्रोन और स्टेटस के लिए ट्रेन करेंगी। गंगा अपने इस आठवें बेटे का नाम देवव्रत रखती हैं और उसे अपने साथ लेकर चली जाती हैं। कई सालों बाद जब एक दिन किंग शांतनु गंगा रिवर के किनारे वॉक कर रहे थे तो गंगा वहां आती हैं और शांतनु को उनके बेटे देवव्रत से मिलवाती हैं। गंगा कहती हैं कि देवव्रत ने होली स्क्रिप्चर्स की नॉलेज सेज वशिष्ठ से और the art of warfare sage Parshuram से सीखा है। ये सुनकर शांतनु बहुत खुश होते हैं कि उनका बेटा फ्यूचर में बहुत पावरफुल किंग बनेगा। शांतनु देवव्रत को हस्तिनापुर ले आते हैं और उसे क्राउन प्रिंस डिक्लेयर कर देते हैं। इस इवेंट को चार साल बीत जाते हैं। एक दिन शांतनु यमुना रिवर के पास से ट्रैवल कर रहे थे, तभी वो एक लड़की को देखते हैं और उसे पसंद करने लगते हैं। शांतनु को पता लगता है कि उस लड़की का नाम सत्यवती है और वो एक विलेज के चीफ फिशरमैन की अडॉप्टेड डॉटर है। शांतनु सत्यवती के फादर से सत्यवती से मैरिज के लिए कंसेंट लेने जाते हैं। सत्यवती के फादर मैरिज के लिए कंडीशन रखते हैं कि फ्यूचर में हस्तिनापुर की थ्रोन को सत्यवती का बेटा ही इनहेरिट करेगा, मगर शांतनु तो पहले से ही देवव्रत को ये पोजीशन दे चुके थे, इसलिए वो फिशरमैन की कंडीशन को एक्सेप्ट नहीं करते और वापस चले आते हैं। बट इस इंसिडेंट के बाद शांतनु दुखी रहने लगे थे। शांतनु ने इसके बारे में किसी से बात नहीं की थी। अपने फादर को यूं दुखी देख देवव्रत इस सारे मैटर का पता लगा लेते हैं। अपने फादर की सत्यवती से मैरिज की विश को पूरा करने के लिए देवव्रत सत्यवती के घर जाते हैं और सत्यवती के फादर से बात करते हैं। बात करने पर उन्हें शादी को लेकर रखी कंडीशन का पता लगता है। अपने फादर की खुशी के लिए देवव्रत ये ओथ लेते हैं कि थ्रोन के लिए वो अपने सभी क्लेम्स को रिनाउंस करते हैं। वो लाइफ लॉन्ग सेलिबेसी को फॉलो करेंगे to make sure that Satyavati के बेटे को ही फ्यूचर में किंग बनाया जाए और हस्तिनापुर की थ्रोन पर बैठने वाले में वो अपने फादर की ही इमेज देखेंगे। ये सब सुनने के बाद फिशरमैन सत्यवती और शांतनु की मैरिज के लिए मान जाते हैं। देवव्रत को इस टेरिबल ओथ की वजह से ही भीष्म कहा जाने लगा।
भीष्म सत्यवती को हस्तिनापुर ले आते हैं और अपने फादर को अपनी ओथ का बताते हैं। शांतनु इस बात से बहुत परेशान होते हैं क्योंकि भीष्म ने ये ओथ लेकर खुद के साथ बहुत ज़्यादा इनजस्टिस किया। शांतनु भीष्म को समझाने की कोशिश करते हैं बट भीष्म अपनी बात पर अड़े रहते हैं। भीष्म के इस अफेक्शन और केयर से शांतनु इम्प्रेस होकर भीष्म को एक बूंद देते हैं कि भीष्म की डेथ तभी होगी जो वो खुद चाहेंगे, इसके अलावा उन्हें और कोई मार नहीं सकेगा। राजा शांतनु और सत्यवती की शादी हो जाती है और उनके दो बेटे चित्रांगद और विचित्रवीर्य होते हैं। राजा शांतनु की डेथ के बाद चित्रांगद हस्तिनापुर का किंग बनता है, बट एक वॉर के दौरान चित्रांगद की भी डेथ हो जाती है। चित्रांगद के बाद विचित्रवीर्य को राजा बनाया जाता है। विचित्रवीर्य की शादी काशी के राजा की दो डॉटर्स अंबिका और अंबालिका से होती है। शादी के सात साल बाद विचित्रवीर्य की डेथ हो जाती है और इनका कोई चाइल्ड नहीं था। मदर सत्यवती अपने दोनों बेटों की सडन डेथ से बहुत दुखी थीं। वो भीष्म से कहती हैं कि अंबिका और अंबालिका से शादी करें, बट भीष्म अपनी ओथ वापस नहीं लेते। सत्यवती के काफ़ी मनाने के बाद भी जब भीष्म नहीं मानते तो सत्यवती उन्हें अपने एक और बेटे व्यास को हस्तिनापुर बुलाने की बात करती हैं। ये वही व्यास हैं जिन्होंने Mahabharat को ओरिजिनली कंपोज किया। सत्यवती भीष्म को बताती हैं कि सेज व्यास का बर्थ उनकी मीन्स सत्यवती और सेज पाराशर की अनकन्वेंशनल यूनियन से हुआ था। सेज पाराशर ने सत्यवती को ये कहा था कि उनकी इस यूनियन से जो बेटा होगा वो एक ग्रेट एंड फेमस सेज बनेगा। व्यास का बर्थ जिस दिन हुआ उसी दिन वो एक यूथ की फॉर्म में आ गए और पाराशर व्यास को अपने साथ ले गए, बट इस प्रॉमिस के साथ कि जब भी सत्यवती व्यास को बुलाना चाहेंगी व्यास वहाँ अपीयर हो जाएंगे। ये सब होने के बाद सत्यवती अपनी कम्युनिटी में लौट आई और इस इंसिडेंट को सत्यवती ने अब तक सीक्रेट ही रखा हुआ था। सत्यवती ये सब बताने के बाद भीष्म से पूछती हैं कि क्या वो अपने बेटे व्यास को यहाँ बुला लें। भीष्म को कोई ऑब्जेक्शन नहीं था। अब जैसे ही सत्यवती सेज व्यास को याद करती हैं, विद इन सेकेंड्स व्यास उनके सामने अपीयर हो जाते हैं। फिर सत्यवती अपनी प्रॉब्लम व्यास से शेयर करती हैं। व्यास सब जानने के बाद कहते हैं कि वो अपनी मदर की कमांड को ज़रूर पूरा करेंगे, बट अभी उनका हुलिया इस लायक नहीं है कि वो दोनों क्वींस के सामने जा सकें because of ugliness, strong odour and matted locks. अपना अपीयरेंस ठीक करने के लिए उन्हें एटलीस्ट एक साल लगेगा, बट मदर सत्यवती इसे अर्जेंसी कहती हैं। व्यास रिप्लाई देते हैं कि अगर दोनों क्वींस को उनके इस अपीयरेंस से कोई प्रॉब्लम नहीं है तो इस यूनियन से नोबल चिल्ड्रन का बर्थ होगा। इसके बाद सत्यवती अंबिका और अंबालिका से सिचुएशन को एक्सप्लेन करती हैं। मुश्किल से ही सही बट दोनों सिस्टर्स इस पर अग्री हो जाती हैं। बट सत्यवती यहाँ एक गलती करती हैं, वो अंबिका और अंबालिका से सेज व्यास के अपीयरेंस का जिक्र करना भूल जाती हैं। जब अंबिका व्यास के चैम्बर में एंटर होती हैं तो व्यास के हुलिये को देखकर डर से अपनी आंखें बंद कर लेती हैं।
फिर जब व्यास से सत्यवती पूछती हैं कि क्या होने वाला चाइल्ड एक वर्दी सन होगा, तो व्यास बताते हैं कि उसमें टेन थाउजेंड एलिफेंट्स की पावर होगी और नॉलेज में वो एक सेज के इक्वल होगा। बट क्वीन ने कंसेप्शन के टाइम अपनी आईज़ क्लोज कर ली थी, इस वजह से उनका चाइल्ड ब्लाइंड पैदा होगा और होता भी यही है। Ambika gave birth to a male child who was blind. इस बच्चे का नाम धृतराष्ट्र रखा जाता है। ये सुनकर मदर सत्यवती फिर से टेंशन में आ जाती हैं और इस बार वो अंबालिका को सेज व्यास के चैम्बर में भेजती हैं। इस बार भी व्यास के अपीयरेंस का वो जिक्र नहीं करती। एज अ रिज़ल्ट जब अंबालिका व्यास को देखती हैं तो वो अपनी आंखें तो नहीं बंद करती, बट उनके अगली फीचर्स को देखकर डर से पीली पड़ जाती हैं। आफ्टर कंसेप्शन सेज व्यास सत्यवती को बताते हैं कि क्वीन उन्हें देखकर डर से पेल हो गई थी, इस वजह से उनका चाइल्ड भी पेल होगा, बट बाकी एस्पेक्ट में वो परफेक्ट होगा। होता भी यही है। अंबालिका के बेटे का बर्थ से ही कॉम्प्लेक्शन पेल था और इस चाइल्ड का नाम पांडु रखा गया। सत्यवती को सेटिस्फेक्शन नहीं था क्योंकि वो चाहती थी कि हस्तिनापुर का किंग हर तरह से परफेक्ट हो। सो वो एक बार फिर से अंबालिका को अप्रोच करती हैं to conceive a child by Vyasa, मगर अंबालिका एक बार फिर से व्यास के अगली फीचर्स फेस नहीं करना चाहती थी, इसलिए वो अपनी जगह पर अपनी मेड परिश्रमी को व्यास के चैम्बर में भेज देती हैं। परिश्रमी ना तो व्यास को देखकर अपनी आइज़ बंद करती हैं और ना ही डर से पेल होती हैं। व्यास परिश्रमी के इस बिहेव से खुश होकर उसे ये ब्लेसिंग देते हैं कि वो अब एक स्लेव नहीं रहेंगी और उसका बेटा जस्टिस और इंटेलिजेंस की पर्सोनिफिकेशन बनेगा। इसके बाद व्यास सत्यवती को अंबालिका के डिसेप्शन का बताते हैं कि उसने अपनी जगह अपनी मेड परिश्रमी को भेजा और कहते हैं कि उनके थर्ड चाइल्ड की मदर एक शूद्र वुमन परिश्रमी होगी और इस चाइल्ड का फ्यूचर में इंटेलिजेंस और जस्टिस की वजह से खूब नाम होगा। मेड परिश्रमी एक बेटे को जन्म देती है जिसका नाम विदुर रखा जाता है। धृतराष्ट्र, पांडु और विदुर तीनों को भीष्म अपने बेटों के जैसे रेज करते हैं। धृतराष्ट्र पर्सनल स्ट्रेंथ में एक्सेल अचीव करता है, वहीं पांडु बड़ा होकर बेस्ट आर्चर बनता है और नॉलेज और विजडम में विदुर के कंपैरिजन में कोई नहीं होता। अब टाइम था तीनों में से किसी एक को किंग डिक्लेयर करने का। सो भीष्म धृतराष्ट्र को राजा बनाने की बात करते हैं, बट विदुर उन्हें रोक देते हैं और इसका रीज़न वो ये देते हैं कि एक राजा को रूल करने के लिए हर एस्पेक्ट से स्ट्रॉन्ग एंड परफेक्ट होना चाहिए, पर धृतराष्ट्र तो देख ही नहीं सकते तो वो कैसे एक एम्पायर को चला पाएंगे। ये सुनकर धृतराष्ट्र को बहुत ख़राब लगता है क्योंकि वो खुद को थ्रोन के लिए डिज़र्विंग मानता था, बट विदुर की बात सुनकर अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट बचाने के लिए वो झूठे मन से कह देता है कि विदुर की बात एकदम सही है, उसकी जगह पांडु को ही राजा बनना चाहिए। इसलिए धृतराष्ट्र की जगह पांडु को हस्तिनापुर का रूलर बना दिया जाता है।
बट धृतराष्ट्र तो एक्चुअल में डेस्परेट था to sit on the throne of Hastinapur. वो इसे अपना राइट मानता था कि वो बड़ा है इसलिए थ्रोन पर पहला राइट तो उसी का है, और इस एम्बिशन को धृतराष्ट्र कभी ओवरकम नहीं कर पाता और क्लियरली एक्सप्रेस भी नहीं कर पाया। मदर सत्यवती अब इन दोनों की मैरिज के लिए भीष्मा से बात करती है तो भीष्म कहते हैं कि धृतराष्ट्र के लिए उनकी नज़र में गांधार किंग सुबाला की डॉटर गांधारी हैं। गांधारी भगवान शिव की भक्त है और उसे भगवान शिव से ये बेनेडिक्शन मीन्स वरदान मिला है कि वो सौ बेटों की मदर बन सकती हैं। भीष्मा किंग सुबाला से गांधारी की शादी की बात करते हैं। किंग सुबाला पहले तो हेसिटेट करते हैं बट भीष्मा की बात ना मानकर वो वॉर नहीं करना चाहते थे, इसलिए वो धृतराष्ट्र और गांधारी की शादी के लिए मान जाते हैं। गांधारी ने भी धृतराष्ट्र को एक्सेप्ट कर अपनी आंखों पर पट्टी बांध ली ताकि वो अपने हस्बैंड की वीकनेस को एक्सपीरियंस कर सके। किंग सुबाला का बेटा शकुनी इस रिश्ते से बिल्कुल भी खुश नहीं था। शकुनी को लगता था कि अपनी पावर और इन्फ्लुएंस की वजह से भीष्मा उसकी सिस्टर गांधारी की शादी एक ब्लाइंड पर्सन से करवा रहे हैं, और ब्लाइंड होना भी एक बार को एक्सेप्ट कर लिया, बट धृतराष्ट्र तो कभी किंग बन ही नहीं सकता। और उसकी सिस्टर जो इतनी ब्यूटीफुल है और इतनी क्वालिटीज़ उसमें हैं, वो ऐसा हस्बैंड डिज़र्व नहीं करती। क्लियरली ये मैरिज गांधारी के साथ इनजस्टिस है। धृतराष्ट्र और गांधारी की शादी के बाद शकुनी भीष्म से इनजस्टिस का बदला लेने और गांधारी को उसका हक दिलाने के मकसद से हस्तिनापुर में ही रहने लगता है और धृतराष्ट्र का विश्वास जीत लेता है। शकुनी को पता लगता है कि जो वो चाहता है मीन्स के उसकी सिस्टर का हस्बैंड हस्तिनापुर का रूलर बने, ऐसा ही एम्बिशन धृतराष्ट्र के मन में भी है। शकुनी धृतराष्ट्र के इस एम्बिशन को कभी ख़त्म नहीं होने देता, बल्कि इसे और स्ट्रॉन्ग करने का ट्राई करते रहता है। हस्तिनापुर के किंग पांडु की शादी कुंती से होती है। बात करते हैं कुंती के पास्ट की। कुंती के फादर शूरसेन यदु डायनेस्टी के चीफ थे और उनके बेटे का नाम वासुदेव था। कुंती का रियल नेम पृथा था। पृथा को किंग कुंती भोज ने अडॉप्ट कर लिया था क्योंकि वो चाइल्डलेस थे, इसलिए पृथा को कुंती कहा जाने लगा। एक बार दुर्वासा मुनि राजा कुंती भोज के पैलेस में एज अ गेस्ट आते हैं तो कुंती उनकी बहुत सेवा करती है। कुंती की सर्विसेज से खुश होकर दुर्वासा मुनि उसे ये बून मीन्स वरदान में एक मंत्रा देते हैं कि इस मंत्रा को चैंट करके वो जब चाहे किसी भी हेवनली बीइंग को बुला सकती हैं to produce children of the highest quality. Kunti इस बेनेडिक्शन मीन्स वरदान से ओवर एक्साइटेड हो जाती हैं और इसका रियलिटी चेक करने के लिए वो सन गॉड मीन्स सूर्यदेव को बुलाने का मंत्रा चैंट करती हैं। मंत्रा चैंट करते ही सूर्यदेव कुंती के सामने थे। वो सूर्यदेव से कहती हैं कि उसे तो बस दुर्वासा मुनि का दिया मंत्रा टेस्ट करना था, बट सूर्यदेव कहते हैं कि इस मंत्रा को जिस इंटेंशन से चैंट किया जाता है वो उसे पूरा किए बगैर वहाँ से नहीं जा सकते। सो कुंती ने इमीडिएटली कंसीव किया एंड बोर अ चाइल्ड।
जो सन गॉड के जैसा ही था। इसके साथ इस न्यू बॉर्न बेबी के नेचुरल गोल्डन आर्मर और ग्लिटरिंग इयरिंग्स भी पहने हुए थे। फिर सूर्यदेव हेवन चले जाते हैं और कुंती सदमे में कि अब वो क्या करे, वो अपनी फैमिली और सोसाइटी को क्या जवाब देगी। इन सब से बचने के लिए कुंती अपने न्यू बॉर्न बेबी को एक बास्केट में डालकर रिवर में बहा देती है। तो ये थी कुंती की कहानी। अब उस बहाए हुए बेबी को अधिरथ, जो एक कारपेंटर और चैरियट ड्राइवर था, पिक कर लेता है। एक न्यूली बॉर्न बेबी को पाकर वो बहुत खुश था और उसे अपनी वाइफ राधा के पास ले गया। इन दोनों ने इस बेबी को अडॉप्ट कर इसका नाम राधेय रखा। कुंती के फॉस्टर फादर कुंती भोज कुंती के लिए स्वयंवर सेरेमनी रखते हैं। इस सेरेमनी में कुंती पांडु को चुनती हैं और दोनों की मैरिज हो जाती है। पांडु की सेकंड मैरिज मद्रास किंगडम की प्रिंसेस माद्री से होती है। पांडु अपने वेलर एंड करेज से पूरी अर्थ पर अपनी पावर एस्टेब्लिश कर लेते हैं। फिर कुछ टाइम रिलैक्सेशन के लिए पांडु अपनी दोनों वाइफ्स कुंती और माद्री के साथ फॉरेस्ट में रहने का डिसाइड करते हैं। इसलिए हस्तिनापुर में अपने बिहाफ पर धृतराष्ट्र को राजा बनाकर जाते हैं। धृतराष्ट्र को फाइनली वो प्लेस मिल गया था जो वो अपने लिए हमेशा से चाहता था, बट दुख भी था कि ये खुशी बस कुछ ही दिनों की थी। पांडु फॉरेस्ट में कुंती और माद्री के साथ अच्छा टाइम स्पेंड कर रहे थे। एक दिन पांडु फॉरेस्ट में हंटिंग के लिए निकले और उन्होंने एक लार्ज डियर देखा। ये डियर अपनी फीमेल कंपेनियन के साथ इंटीमेट हो रहा था। पांडु इनका अपने फाइव शार्प एरोज से एक साथ शिकार कर लेते हैं, बट ये दोनों तो एक्चुअल में एनिमल्स नहीं थे, ये एक सेज किंदामा और उसकी वाइफ थे। मरते टाइम सेज किंदामा पांडु को कर्स देता है कि पांडु की फेट भी सेम उसी के जैसी ही होगी। जैसे ही पांडु अपनी वाइफ को अप्रोच करेंगे, पांडु की उसी वक्त डेथ हो जाएगी। पांडु खुद को मिले इस सडन कर्स से टूट जाते हैं। वो अपने सभी सर्वेंट्स, वेल्थ एंड फैसिलिटीज़ को हस्तिनापुर भेज देते हैं और अपने साथ हुए इवेंट्स की न्यूज़ भी पहुंचा देते हैं और एक असेटिक की तरह रहने लगते हैं। भरत डायनेस्टी को प्रिजर्व करने के लिए पांडु कुंती से उसे दुर्वासा मुनि से मिले बून को यूज़ करने का कहते हैं। पांडु पहले कुंती को demigod Yama also known as Dharmraj को समन करने का कहते हैं। डेमीगॉड धर्मराज से कुंती को धर्मराज के इक्वल ही एक बेटा होता है जिसका नाम युधिष्ठिर रखा जाता है। युधिष्ठिर के बर्थ के बाद पांडु कुंती से demigod of wind means Vayudev को समन करने का कहते हैं ताकि उन्हें एक ऐसा वॉरियर बेटा हो जिसका मुकाबला पूरी दुनिया में कोई ना कर सके। वायुदेव से कुंती को एक super human strength and robust body का एक बेटा होता है, इसका नाम भीम रखा जाता है।
भीम के बर्थ के सेम डे ही गांधारी को भी एक बेटा होता है जिसका नाम दुर्योधन रखा जाता है। भीम के बर्थ के बाद पांडु कुंती को इंद्रदेव को समन करने का कहते हैं। इंद्रदेव से कुंती को उन्हीं के जैसा एक बेटा होता है जिसका नाम अर्जुन रखा जाता है। इंद्र कहते हैं कि अर्जुन श्री कृष्ण का क्लोज फ्रेंड और इनविंसिबल वॉरियर बनेगा। इसी बीच पांडु और कुंती को न्यूज़ मिलती है that Gandhari has obtained total 99 sons and a daughter. इसके बाद पांडु अपने सेकंड वाइफ माद्री के लिए कुंती को डेमीगॉड्स अश्विनी कुमारा को समन करने का कहते हैं, जिसे ट्विंस होते हैं जिनका नाम रखा जाता है नकुल और सहदेव। इस तरह धृतराष्ट्र के गांधारी से 99 सन्स एंड एक डॉटर दुशाला थी। इसके अलावा एक मेड सुगाधा से भी एक बेटा हुआ जिसका नाम युयुत्सु रखा गया। वहीं पांडु के कुंती से तीन और माद्री से दो बेटे हुए। एक दिन पांडु अपनी वाइफ माद्री से अट्रैक्ट होकर ऋषि से मिला कर्स भूल जाते हैं। माद्री रेजिस्ट करती हैं बट नो यूज़ और पांडु की डेथ हो जाती है। पांडु की डेथ के लिए माद्री खुद को रिस्पॉन्सिबल मानती हैं और पांडु के फ्यूनरल के साथ ही खुद सती हो जाती हैं। कुंती अपने बच्चों के साथ हस्तिनापुर आ जाती हैं। हस्तिनापुर में पांडु और माद्री के लास्ट राइट्स परफॉर्म किए जाते हैं। श्राद्ध सेरेमनी के बाद वेद व्यास मदर सत्यवती से कहते हैं कि अब उन्हें हस्तिनापुर छोड़कर उनके साथ फॉरेस्ट चलना चाहिए, क्योंकि कुरु डायनेस्टी की हैप्पीनेस का अब सनसेट हो चला है और अब जो होने वाला है वो उनसे देखा नहीं जाएगा। सत्यवती दोनों डॉटर इन लॉज अंबिका और अंबालिका को भी साथ फॉरेस्ट चलने का कहती हैं। फॉरेस्ट में रहकर मेडिटेशन के थ्रू ये तीनों परफेक्शन अटेन कर स्पिरिचुअल वर्ल्ड वैकुंठ में एंटर हो जाती हैं। यहाँ हस्तिनापुर में पांडवास अपने फादर के पैलेस में सेटल हो गए थे, बट वहाँ का माहौल उन्हें जच नहीं रहा था, क्योंकि मामा शकुनी ने जहर के बीज कौरवों और स्पेशली दुर्योधन और दुशासन में बो रखे थे। शकुनी शुरू से ही दुर्योधन को ये सिखाते रहे कि उसके फादर ही सही मायने में हस्तिनापुर के राजा हैं। इस वजह से उनके बाद दुर्योधन का ही हक है राजा बनने का। और पांडु की जब डेथ हुई तो वो राजा नहीं था, बट अब फ्यूचर में युधिष्ठिर उसके हक पर अपना दावा रखेगा, जो कि उसी तरह होगा जिस तरह सालों पहले उसके फादर धृतराष्ट्र के साथ हुआ था, जब उनकी जगह पांडु को राजा बनाया गया। दुर्योधन मामा शकुनी पर सबसे ज़्यादा बिलीव करता था और उनकी इन बातों की वजह से पांडवों से बहुत ज़्यादा नफ़रत करने लगा था। ये नफ़रत इतनी बढ़ गई थी कि एक बार दुर्योधन ने मामा शकुनी के कहने पर भीम को बेहोश करके उसे रिवर में डुबाकर मारना चाहा, बट फॉर्चुनेटली भीम बच गया और पहले से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होकर लौटा।
जब दुर्योधन और शकुनी की इस हरकत के बारे में भीष्म और विदुर को पता चला तो भीष्म तो दुखी हुए, बट विदुर ने एडवाइस दिया कि इससे पहले कि ये दुर्योधन सांप बनकर सबको डसे, इसे ख़त्म कर देना चाहिए। बट भीष्म ये बात नहीं मानते। विदुर के इस एडवाइस के बारे में धृतराष्ट्र और गांधारी को भी पता चल जाता है। ये दोनों भी अपने बेटे की इस हरकत पर दुखी थे और उसे समझाते हैं कि वो ऐसा ना करे, पांचों पांडव उसके भाई ही हैं। बट मामा शकुनी की बातों के आगे सब फेल। सभी बच्चों को बड़ा होते देख भीष्म उन सभी को साइंस ऑफ वॉरफेयर सिखाने के लिए गुरु द्रोणाचार्य के पास भेजते हैं। गुरुकुल में भी दुर्योधन दुशासन का फोकस पांडवों को बुली करने में ही लगा रहता, स्पेशली भीम और अर्जुन को। वहीं दूसरी तरफ राधेय भी बड़ा हो रहा था। राधेय अपने फादर अधिरथ से रिक्वेस्ट करता है उसे एक गुरु के पास भेजने के लिए ताकि वो आर्चरी सीख सके। उसे उनकी तरह चैरियट ड्राइवर नहीं बनना, वो तो सपने में भी खुद को बॉ और एरो पकड़े देखता है। राधेय कंफ्यूज था कि ऐसा उसके साथ क्यों है, उसे तो उसके फादर के जैसा होना चाहिए ना। फाइनली अधिरथ राधेय को उसकी रियलिटी बताते हैं कि राधेय अडॉप्टेड है, मगर उनके लिए वो सगा बेटा ही है। राधेय की वॉरफेयर सीखने की इच्छा पूरी करने के लिए अधिरथ उसे हस्तिनापुर ले जाते हैं। सबसे पहले वो ग्रेट सेज द्रोण को अप्रोच करते हैं, बट द्रोण कहते हैं कि वो हस्तिनापुर के सभी प्रिंसेस को ट्रेन कर रहे हैं और राधेय एक प्रिंस नहीं है, इसलिए वो उसे ट्रेन नहीं करेंगे। इस पर राधेय रिप्लाई करता है कि प्रिंस तो आपका बेटा अश्वत्थामा भी नहीं है, बट वो तो उन्हीं के साथ ट्रेनिंग ले रहा है। द्रोणाचार्य अधिरथ से कहते हैं कि राधेय का नाम उसकी पर्सनैलिटी को सूट नहीं करता, इसलिए उसे राधेय ना कहकर कर्ण कहा जाए। द्रोण के बाद कर्ण सेज परशुराम को वारफेयर की ट्रेनिंग देने के लिए अप्रोच करता है। कर्ण डिसाइड करता है कि वो गुरु परशुराम को अपनी रियल आइडेंटिटी ना बताकर खुद को ब्राह्मण बताएगा। परशुराम भीष्म के भी गुरु रह चुके थे। परशुराम कर्ण को ब्राह्मण समझकर उसे अपनी मिलिट्री साइंस की सारी नॉलेज देते हैं और उसे एक बेस्ट आर्चर बनने के लिए ट्रेन करते हैं। कर्ण का एक ही टारगेट था, पावरफुल वॉरियर बनना, और इसके लिए वो खूब मेहनत भी करता है। परशुराम भी कर्ण जैसा टैलेंटेड और डेडिकेटेड स्टूडेंट पाकर प्राउड फील कर रहे थे। कर्ण की एजुकेशन कंप्लीट हो जाती है, मगर एक दिन कर्ण की टॉलरेंस पावर देखकर परशुराम को उस पर शक होता है, क्योंकि एक ब्राह्मण में पेन को लेकर इतनी ज़्यादा टॉलरेंस नहीं हो सकती थी। वो कर्ण से कहते हैं कि तुमने मुझसे झूठ कहा, तुम क्षत्रिय हो। बट कर्ण कहता है कि नहीं, मैं लोअर कास्ट से बिलोंग करता हूँ, मैंने ब्राह्मण होने का झूठ बोला था। परशुराम कहते हैं कि ये भी झूठ है, वो एक क्षत्रिय है और अब इस झूठ के लिए परशुराम उसे कर्ज देते हैं कि जिस दिन तुम्हें मेरी दी नॉलेज और स्किल्स की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होगी, तुम्हें ये नॉलेज याद नहीं रहेगी। कर्ण दुखी तो बहुत होता है, बट फिर वो अपने मन को समझा लेता है कि ये सब उसके कर्मों का ही नतीजा है, उसने झूठ बोला सो पनिशमेंट तो उसे मिलनी ही थी। कौरव और पांडव भी अपनी एजुकेशन कंप्लीट कर चुके थे। गुरु द्रोण भीष्म को इस बारे में इन्फॉर्म करते हैं और इस खुशी में एक टूर्नामेंट ऑफ आर्म्स रखने को सजेस्ट करते हैं ताकि वो सभी अपनी प्रोवेस डिस्प्ले कर सकें। टूर्नामेंट ऑफ आर्म्स अरेंज किया जाता है। सभी kings and elders of the Kuru dynasty इस ओकेजन को विटनेस करने के लिए असेंबल होते हैं। कुंती और गांधारी भी वहाँ थी। स्टेज पर भीष्म, राजा धृतराष्ट्र, विदुर, राजगुरु कृपाचार्य और गुरु द्रोण थे। सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया जाता है युधिष्ठिर को, फिर दुर्योधन और भीम को इंट्रोड्यूस किया जाता है, फिर अर्जुन और अर्जुन के बाद दुशासन, दुशासन के बाद उसके छोटे भाई विकर्ण को, विकर्ण के बाद नकुल और नकुल के बाद सहदेव को इंट्रोड्यूस कराया जाता है। फिर एक के बाद एक सब अपनी प्रोवेस डिस्प्ले करते हैं। द्रोण अर्जुन की आर्चरी स्किल्स की एक्सीलेंसी देखने के बाद उसे वर्ल्ड का बेस्ट आर्चर डिक्लेयर करते हैं। बट तभी वहाँ कर्ण आ जाता है। कर्ण की डैजलिंग सनलाइक पर्सनैलिटी देखकर सभी हैरान हो रहे थे। विदुर भी सरप्राइज होते हैं कि चंद्रवंशियों के बीच ये सूर्य के जैसा वॉरियर कौन है। कर्ण सबको नमस्कार करने के बाद अर्जुन को चैलेंज करता है कि किसी से मुकाबला किए बगैर वो वर्ल्ड बेस्ट आर्चर नहीं बन सकता। बट कृपाचार्य कर्ण को चैलेंज करने से पहले अपनी आइडेंटिटी बताने का कहते हैं। इस पर कर्ण कोई जवाब नहीं दे पाता और कृपाचार्य कहते हैं कि एक वॉरियर को अपनी आइडेंटिटी बताने में कैसी शर्म। कुंती कर्ण के नेचुरल आर्मर और इयरिंग्स को देखकर पहचान जाती है कि ये तो उसका सबसे बड़ा बेटा है। कुंती सबके सामने कर्ण को इस तरह ह्यूमिलिएट होता देख बहुत दुखी होती है, मगर कुछ कह नहीं पाती और अनकॉन्शियस हो जाती है। पहली बार किसी को अर्जुन को चैलेंज करते देख दुर्योधन बड़ा खुश था। वो कहता है कि अगर ड्यूअल की कंडीशन में प्रिंस या फिर किंग होना है तो फिर वो अभी इसी वक्त कर्ण को अंग देश का किंग डिक्लेयर करता है और कर्ण को अपनी फ्रेंडशिप का ऑफ़र भी देता है। कर्ण दुर्योधन के दोनों ही ऑफ़र एक्सेप्ट कर लेता है। इसी बीच एंट्री होती है कर्ण के फादर अधिरथ की और सबको पता चल जाता है कि कर्ण एक चैरियट ड्राइवर का बेटा है। भीम और अर्जुन उसे लोअर कास्ट होने का मीन्स सूत होने का ताना देते हैं। इस पर दुर्योधन कहता है कि क्षत्रिय होने के लिए क्षत्रिय फैमिली से होना ज़रूरी नहीं, बल्कि करेज और हीरोइज़म होना ही क्षत्रिय होने की निशानी है। युधिष्ठिर भी कर्ण को देखकर कन्विंस हो जाता है कि ऐसा वॉरियर कोई नहीं हो सकता जो बॉमैनशिप में कर्ण का मुकाबला कर सके। इस इवेंट के एक साल बाद धृतराष्ट्र युधिष्ठिर को क्राउन प्रिंस डिक्लेयर कर देते हैं। हस्तिनापुर के सिटीजन्स भी पांडवों से अफेक्शनेट हो गए थे।
because of their good qualities और लोग चाहते भी थे कि युधिष्ठिर ही उनका राजा बने। पांडवास की पॉपुलैरिटी देखकर दुर्योधन बहुत जेलस होता है। दुर्योधन मामा शकुनी के एडवाइस पर जल्दी आग पकड़ने वाले मटेरियल से वारणाव्रत में एक पैलेस बनवाता है। इस पैलेस में बाहर निकलने के लिए एक ही डोर था, इसके अलावा एक विंडो भी नहीं थी, ताकि आग लगने के बाद बचने के लिए एक ही रास्ता हो। ये पैलेस ऑफ लैकर पांडवों के लिए ही स्पेशली बनाया गया था। दुर्योधन धृतराष्ट्र से पांडवों को वारणाव्रत में न्यूली बिल्ट पैलेस में भेजने की परमिशन मांगता है। धृतराष्ट्र दुर्योधन को परमिशन दे देते हैं। दुर्योधन युधिष्ठिर को पैलेस ऑफ लैकर में जाने का कहता है। युधिष्ठिर दुर्योधन के इस जेस्चर से बहुत खुश होता है। युधिष्ठिर के साथ चारों भाई और मदर कुंती भी वारणाव्रत जाने का डिसाइड करते हैं। वहीं विदुर को अपने सोर्सेज से पता लगता है कि दुर्योधन और शकुनी पांडवों को मारने के इरादे से ही वारणाव्रत में बने पैलेस में भेजना चाहते हैं, इसलिए वो इनडायरेक्टली पांडवों को वार्न करते हैं। पांडवाज समझ जाते हैं कि दुर्योधन की ये कोई चाल ही है। वारणाव्रत पहुंचकर उन्हें पता चल जाता है कि दुर्योधन का बनवाया ये पैलेस लैकर, घी और बैम्बूज से बना है। इसका मतलब एक चिंगारी से ही पूरे पैलेस में आग लग सकती है। युधिष्ठिर अपने एस्केप के लिए एक टनल डिग करवाते हैं और टनल का काम कंप्लीट होते ही युधिष्ठिर खुद इस लाक्षागृह में आग लगवाकर मदर कुंती और चारों भाइयों के साथ टनल के थ्रू फॉरेस्ट में पहुंच जाते हैं। वहां से वो गंगा रिवर के किनारे पहुंचते हैं, जहां उन्हें विदुर की भेजी बोट मिलती है और साथ ही विदुर का ये डायरेक्शन भी कि वो अब सदर्न स्टेट्स की तरफ निकल जाएं। पांडवास ऐसा ही करते हैं। हस्तिनापुर पांडवों के लाक्षागृह मीन्स हाउस ऑफ लैकर में लगी आग से पांडवों की डेथ की न्यूज़ पहुंचती है। दुर्योधन को बड़ा सुकून मिलता है कि अब उसका कोई कॉम्पिटिटर ज़िंदा नहीं बचा। कर्ण दुर्योधन का फ्रेंड था, बट फिर भी उसकी इस हरकत पर ज़रा भी खुश नहीं था। कर्ण हमेशा से दुर्योधन को राइवलरी ख़त्म करने के लिए एक ही एडवाइस देता कि उसे पांडवों से बैटल करना चाहिए, क्योंकि वो एक क्षत्रिय है और क्षत्रिय इसी तरह से अपने कॉम्पिटिटर्स से मुकाबला करते हैं, ना कि इस तरह के चालें चलकर धोखे से वॉर करना। हमेशा की तरह मामा शकुनी उसे चुप करा देते हैं। पांडवों की डेथ की न्यूज़ से भीष्म सबसे ज़्यादा दुखी थे, बट विदुर उन्हें नहीं बताते कि वो सभी ज़िंदा हैं। वहीं पांडवाज ब्राह्मण्स के डिस्गाइज में फॉरेस्ट में रहने लगे थे। इसी दौरान उन्हें सेज धौम्या और उनके साथी सेजेस से पंचाल किंग द्रुपद की डॉटर द्रौपदी के स्वयंवर का पता चलता है। द्रुपद द्रौपदी के बायोलॉजिकल फादर नहीं थे। द्रौपदी और धृष्टद्युम्न का बर्थ सेक्रीफिशियल फायर से हुआ था, जिसे किंग द्रुपद ने ऑर्गेनाइज करवाया था द्रोणाचार्य से रेवेंज लेने के लिए। ये जानकर पांडवास भी स्वयंवर में जाने का डिसाइड करते हैं। स्वयंवर में दुर्योधन, दुशासन, कर्ण और आसपास के कई पावरफुल एंड फेमस किंग्स और प्रिंसेस प्रेजेंट थे। इसके अलावा स्वयंवर में श्री कृष्ण और Balram as a spectator present थे।
द्रौपदी और श्री कृष्ण फ्रेंड्स थे। स्वयंवर जीतने के लिए टास्क रखा गया था रूफ पर एक सर्कल में घूमती हुई फ़िश की आंख को एरो से हिट करना, वो भी नीचे रखे पानी में उसकी इमेज देखकर। कोई भी ये टास्क पूरा नहीं कर पाता। जब कर्ण की ये टास्क करने की बारी आती है तो श्री कृष्ण के इशारे पर द्रौपदी उसे लोअर कास्ट कहकर ये टास्क करने से रोक देती है। इसके बाद अर्जुन, जो ब्राह्मण के डिस्गाइज में वहाँ था, आकर ये टास्क पूरी करता है और द्रौपदी को जीत लेता है। इस पर बाकी सब लोग ऑब्जेक्ट करते हैं कि अगर ब्राह्मण से ही अपनी बेटी की शादी करानी थी तो फिर उन सबको यहाँ ह्यूमिलिएट होने क्यों बुलाया। इसका जवाब श्री कृष्ण देते हैं कि द्रौपदी को जीतने वाला ब्राह्मण नहीं बल्कि फेमस वॉरियर अर्जुन है। द्रौपदी और अर्जुन की शादी हो जाती है। ये देख के दुर्योधन को बड़ा झटका लगता है कि ये सब बच कैसे गए। द्रौपदी को लेकर अर्जुन और भीष्म घर आ रहे होते हैं तो अर्जुन मदर कुंती को सरप्राइज़ देने का प्लान करता है और कहता है कि देखो माँ, हम आज की भिक्षा ले आए हैं। कुंती उसकी तरफ बिना देखे कहती हैं कि जो भी लाए हो पांचों भाई आपस में बांट लो। कुंती का रिप्लाई एकदम अनएक्सपेक्टेड था। कुंती जब देखती हैं तो पछताती हैं कि बिना देखे वो ये क्या बोल गई। वो कहती हैं कि उन्होंने भिक्षा के लिए कहा था, बट ये तो अर्जुन की वाइफ है और इसे बांटा नहीं जा सकता। ऐसे में श्री कृष्ण वहाँ आकर इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं कि कुंती ने जो कहा वो सही कहा, क्योंकि पिछले जन्म में द्रौपदी ने भगवान शिव से ऐसे हस्बैंड का वरदान मांगा था जो wisdom, power, archery, beauty, tolerance में सुपीरियर हो, लेकिन किसी एक का इन सब में सुपीरियर होना पॉसिबल नहीं है। मगर एक साथ मिलाकर देखा जाए तो इन क्वालिटीज़ में पूरे वर्ल्ड में पांडवाज ही सुपीरियर हैं। इसलिए द्रौपदी को इसे भगवान शिव का दिया वरदान मानकर पांचों पांडवों को अपना हस्बैंड एक्सेप्ट करना चाहिए और इस तरह द्रौपदी की पांचों भाइयों से शादी होती है। धृतराष्ट्र को पांडवों के जिंदा होने और द्रौपदी से स्वयंवर की न्यूज़ विदुर देते हैं। धृतराष्ट्र को समझ ही नहीं आ रहा था कि वो इस न्यूज़ पर रिएक्ट कैसे करे। खुद को संभाल कर वो विदुर से कहते हैं कि विदुर, उन्हें यकीन तो होगा ना कि लाक्षागृह की कॉन्स्पिरेसी में उसका हाथ नहीं था। तो विदुर कहते हैं कि युधिष्ठिर को होगा और युधिष्ठिर ये मानेगा तो बाकी चारों भाई भी मान लेंगे। ये सुनने के बाद धृतराष्ट्र विदुर से कहते हैं कि वो पांचाल जाकर कुंती, पांडवों और डॉटर इन लॉ द्रौपदी को हस्तिनापुर आने का इनविटेशन दे। वहीं भीष्म विदुर से कहते हैं कि अगर विदुर ने पांडवों की लाक्षागृह से मीन्स पैलेस ऑफ लैकर से बच निकलने में हेल्प की थी तो उनके ज़िंदा होने का सच नहीं छुपाना चाहिए था। कम से कम वो उन्हें तो बता ही सकता था। इतनी बड़ी बात छुपाकर उसने अच्छा नहीं किया और प्रॉब्लम को और ज़्यादा सीवियर कर दिया है। अगर उन्हें पहले पता रहता कि पांडव ज़िंदा हैं तो वो कभी भी दुर्योधन को इतनी जल्दी क्राउन प्रिंस नहीं बनाते।
उधर दुर्योधन मामा शकुनी और कर्ण के साथ इसी डिस्कशन में लगा था कि इतनी मेहनत के बाद भी सब वेस्ट हो गया। कर्ण एडवाइस देता है कि इन सब बातों और कॉन्स्पिरेसी से कुछ नहीं होने वाला। दुर्योधन एक वॉरियर है और उसे वॉरियर की तरह ही बिहेव करना चाहिए। उसे पांडवों से बैटल फील्ड में मुकाबला करना चाहिए, जिससे एक ही बार में पता चल जाएगा कि हस्तिनापुर की थ्रोन के लिए कौन डिजर्विंग है। बट शकुनी कर्ण को चुप करा देते हैं कि हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन वॉर नहीं होता। शकुनी दुर्योधन को भीष्म के पास जाकर अपनी बात रखने का कहता है। दुर्योधन भीष्म के पास जाकर कहता है कि युधिष्ठिर की डेथ की न्यूज़ के बाद जब उसे क्राउन प्रिंस बनाया गया तो इसमें उसका तो कोई कसूर नहीं था, और अब अगर युधिष्ठिर वापस आ गया है और इसलिए उसे अपनी जगह से हटना पड़ेगा तो ये तो उसके साथ इनजस्टिस हुआ ना। दुर्योधन भीष्म से रिक्वेस्ट करता है कि वो कुछ करे और उसके साथ इनजस्टिस ना होने दे। वहीं गांधारी धृतराष्ट्र से कहती हैं कि युधिष्ठिर के वापस आ जाने से अब दुर्योधन का क्राउन प्रिंस रहने का कोई मतलब ही नहीं है। इस पर धृतराष्ट्र कहता है कि नहीं, उसी का ही तो मतलब है, वो मेरा बड़ा बेटा है, वो दुर्योधन के साथ वही नहीं कर सकता जो सालों पहले उसके साथ हुआ था। दुर्योधन का एम्बिशन ही उसका एम्बिशन भी है, इसे पूरा करने के लिए वो कोई ना कोई सॉल्यूशन ढूंढ ही लेगा। वहीं पांचाल में श्री कृष्ण युधिष्ठिर से कहते हैं कि अब उन्हें धृतराष्ट्र से अपना हक मांगना चाहिए। युधिष्ठिर कहता है कि वो वॉर नहीं चाहता, तो श्री कृष्ण कहते हैं कि अपना हक मांगना वॉर नहीं होता, उन्हें धृतराष्ट्र के हस्तिनापुर बुलाने का वेट करना चाहिए। तभी राजा धृतराष्ट्र के मैसेंजर बनकर विदुर पांचाल पहुंच जाते हैं। विदुर से सबसे पहले कुंती मिलने जाती हैं। कुंती विदुर और हस्तिनापुर का हालचाल पूछती हैं तो विदुर बताते हैं कि हालात ज़रा भी ठीक नहीं हैं। शकुनी की पकड़ और सोच धृतराष्ट्र और दुर्योधन पर डे बाय डे और गहरी होती जा रही है। कुंती कहती हैं कि विदुर को यहाँ नहीं आना चाहिए था। क्या विदुर ये नहीं जानते कि हस्तिनापुर में उनके बेटों को मारने के लिए प्लान बनाया गया था? बट विदुर कहता है कि आज नहीं तो कल हस्तिनापुर का किंग युधिष्ठिर को ही बनना है और पांडवों के साथ जस्टिस ज़रूर होगा। अगले दिन विदुर असेंबली हॉल में पांडवों के साथ साथ पांचाल किंग बलराम और श्री कृष्ण से मिलते हैं और हस्तिनापुर आने के लिए पांडवों को इनवाइट करते हैं। श्री कृष्ण और बलराम भी कहते हैं कि पांडवों के साथ वो भी हस्तिनापुर जाएंगे और अपनी बुआ कुंती का ससुराल देखेंगे। श्री कृष्ण पांडवों को सपोर्ट करने के लिए ही उनके साथ जा रहे थे। श्री कृष्ण, बलराम, कुंती, द्रौपदी और पांडवास विदुर के साथ हस्तिनापुर आ जाते हैं। दुर्योधन और शकुनी के अलावा सभी उनका वेलकम करते हैं। धृतराष्ट्र, शकुनी, विदुर, भीष्म, कृपाचार्य और द्रोणाचार्य के साथ एक मीटिंग रखते हैं।
धृतराष्ट्र कहते हैं कि युधिष्ठिर के आने के बाद हस्तिनापुर के दो क्राउन प्रिंस हो गए हैं, लेकिन थ्रोन तो एक ही के लिए है, इसलिए अब क्या किया जाए। विदुर तो क्लियरली कह देते हैं कि युधिष्ठिर की डेथ की न्यूज़ के बाद इतनी जल्दी दुर्योधन को क्राउन प्रिंस बनाना ही नहीं चाहिए था। और रही बात उनके ओपिनियन की, तो दुर्योधन हस्तिनापुर का किंग बनने के लिए डिज़र्विंग नहीं है। भीष्म एडवाइस देते हैं कि उन्हें अब ये डिज़र्विंग कौन है ये क्वेश्चन छोड़ देना चाहिए। वो नहीं चाहते कि दुर्योधन या युधिष्ठिर में से किसी के साथ भी इनजस्टिस हो, इसलिए वो बड़े ही भारी मन से हस्तिनापुर को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करने का एडवाइस देते हैं। धृतराष्ट्र को ये एडवाइस सही लगता है। वो युधिष्ठिर को बुलाकर इमोशनल बातें करके लास्ट में अपने मतलब की बात करता है। धृतराष्ट्र कहता है कि वो हस्तिनापुर की थ्रोन पर अपने छोटे भाई पांडु का एक रिप्रेजेंटेटिव है। पांडु का बड़ा बेटा होने के नाते इस थ्रोन पर युधिष्ठिर का ही हक है, बट जो इवेंट्स हुए हैं उसकी वजह से वो ठीक से डिसीज़न नहीं ले पा रहे हैं, क्योंकि इसके बीच में दुर्योधन की ईगो आ रही है। बेहतर यही होगा कि हस्तिनापुर को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया जाए। वैसे तो युधिष्ठिर को ही हस्तिनापुर मिलना चाहिए, बट दुर्योधन कहता है कि अगर खांडवप्रस्थ जाना होगा तो धृतराष्ट्र मीन्स उसके फादर को भी उसके साथ ही जाना होगा, और वो ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि हस्तिनापुर में तो उनकी आत्मा बसती है। वो युधिष्ठिर से कहता है कि युधिष्ठिर तो समझदार है, इसलिए वो खांडवप्रस्थ का राजा बनना एक्सेप्ट करे ताकि बिना किसी लड़ाई झगड़े के प्रॉब्लम को ख़त्म किया जा सके। वहीं हस्तिनापुर का one and only crown prince बनने के बाद दुर्योधन का ईगो भी सेटिस्फाई हो जाएगा। सो ये kind of win win situation होगी सबके लिए। युधिष्ठिर बिना कोई आर्ग्यूमेंट किए धृतराष्ट्र के कहे के अकॉर्डिंग खांडवप्रस्थ का राजा बनने के लिए मान जाता है। युधिष्ठिर जब ये बात मदर कुंती और अपने भाइयों और श्री कृष्ण से शेयर करते हैं तो चारों भाई एक ही बात बोलते हैं कि अगर हस्तिनापुर को दो टुकड़ों में तोड़ना ही था तो इस डिसीज़न में उनका ओपिनियन भी पूछा जाना चाहिए था। बट कुंती सबको चुप करा देती हैं कि ये डिसीज़न उनके पितामह भीष्म का है और वो पांडवों के लिए गलत नहीं कर सकते। श्री कृष्ण भी कहते हैं कि युधिष्ठिर को बिना किसी हेसिटेशन के आगे बढ़ना चाहिए और खांडवप्रस्थ को अपनी कर्म भूमि बनाना चाहिए। युधिष्ठिर तो ये बात समझ जाता है, बट भीम, अर्जुन, नकुल और सहदेव को ये ठीक नहीं लग रहा था। फिर युधिष्ठिर चारों भाइयों के डाउट्स का जवाब देते हैं। युधिष्ठिर कहते हैं कि वो चाहे कुछ भी कर लें, वॉर तो होना ही है, बट जितनी देर तक इसे टाला जा सकता है वो इसे टालते रहेंगे। और रही बात खांडवप्रस्थ जैसी खंडहर जगह जाकर बसने की, तो वो अपने हार्ड वर्क, करेज और डेडिकेशन से खांडवप्रस्थ को भी इंद्रप्रस्थ बना देंगे।
श्री कृष्ण के कहे के अकॉर्डिंग खांडवप्रस्थ को वो अपनी कर्म भूमि बनाएंगे। उन्हें बस फिक्र है तो सिर्फ एक ही बात की कि क्या दुर्योधन उन्हें वहाँ चैन और सुकून से रहने देगा या नहीं। दूसरी तरफ शकुनी भी इस बंटवारे से खुश नहीं थे, क्योंकि वो तो पूरा हस्तिनापुर चाहते थे अपने भांजे दुर्योधन के लिए। वो युधिष्ठिर की कोरोनेशन सेरेमनी से पहले ही स्कीम लगाने बैठ जाते हैं कि कैसे खांडवप्रस्थ को फिर से हस्तिनापुर में मिलाया जा सके। युधिष्ठिर की कोरोनेशन सेरेमनी मीन्स राज्याभिषेक किया जाता है, फिर पांडव फैमिली खांडवप्रस्थ जाने के लिए अपनी जर्नी स्टार्ट करती है। जैसा कि उन्हें पहले से पता था खांडवप्रस्थ मीन्स खंडहर, सो उन्हें वहाँ पहुँचकर ज़्यादा खुशी नहीं होती। बट श्री कृष्ण उन्हें मोटिवेट करते हैं और उनकी कही बातों से पांडवास को ये याद आता है कि यहाँ आने से पहले उन्होंने क्या डिसाइड किया था। तो पांचों भाई अपने डेडिकेशन और हार्ड वर्क से खांडवप्रस्थ की सूरत बदल देते हैं। खांडवप्रस्थ के जंगलों को साफ कर इंद्रप्रस्थ बिल्ट किया गया। पांडवों की वेल्थ और border day by day increase हो रहा था। इंद्रप्रस्थ में डीमन माया एक पैलेस ऑफ इल्यूजन्स बिल्ड करता है, जिसे वो एज अ गिफ्ट पांडवास को देता है क्योंकि अर्जुन ने उसकी जान बचाई थी। ये पैलेस ऐसा था कि ज़मीन की जगह पानी दिखाई देता और पानी की जगह ज़मीन, कहीं आग दिखाई देती बट वहाँ ठंडी जगह होती और कहीं दीवार में से रास्ता निकल रहा होता और कहीं रास्ता दिखाई देता बट वहाँ दीवार होती। पांडवास का फेम एकदम पीक पर था। इसी बीच श्री कृष्ण अर्जुन की दूसरी शादी सुभद्रा से करवाते हैं। सुभद्रा श्री कृष्ण और बलराम की सिस्टर थी। श्री कृष्ण युधिष्ठिर को भी एडवाइस देते हैं कि युधिष्ठिर अपनी पावर और फेम को एस्टेब्लिश अब कर चुके हैं। सो अब वो इस स्टेज पर पहुंच चुके हैं कि वो राजसूय यज्ञ सेरेमनी ऑर्गेनाइज करवा सकते हैं। इससे उनका फेम और बढ़ेगा। युधिष्ठिर को ये बात ठीक लगती है। सो राजसूय यज्ञ सेरेमनी के लिए सभी पावरफुल किंगडम्स के किंग्स को इनवाइट किया जाता है। हस्तिनापुर भी इनविटेशन भेजा जाता है। दुर्योधन, दुशासन, कर्ण और मामा शकुनी भी भीष्म, धृतराष्ट्र और विदुर, कृपाचार्य, द्रोणाचार्य के साथ इंद्रप्रस्थ आते हैं। दुर्योधन से तो देखा ही नहीं जा रहा था कि किस तरह एक खंडहर जैसी जगह को पांडवों ने हेवन में कन्वर्ट कर दिया था। शकुनी का भी कुछ यही हाल था, बट मामा शकुनी के दिमाग में तो ऑलरेडी एक कॉन्स्पिरेसी चल रही थी। शकुनी युधिष्ठिर के साथ डाइस खेलते हैं। डाइस को Mahabharat में चौसर कहा गया है। शकुनी इस गेम में वर्ल्ड बेस्ट थे क्योंकि डाइस थ्रो करने पर हमेशा वही नंबर आता जो वो चाहते, लेकिन यहाँ शकुनी इंटेंशनली हारते हैं ताकि वो जब अपना रियल गेम खेलें तो हर बाजी जीत सके। शकुनी युधिष्ठिर के मन में ये वहम लाना चाहते थे कि युधिष्ठिर dicing में खुद को शकुनी से बेटर समझने लगे।
दुर्योधन को कहीं भी शांति नहीं मिल रही थी, इसलिए वो कुछ देर मन बहलाने के लिए the palace of illusions means Maya Bhavan देखने निकलता है। बट देखता क्या है, कंफ्यूज और सरप्राइज ही होता रहता है। उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि ये क्या जगह है, कहाँ रास्ता निकलता है और कहाँ रास्ता नहीं है। दुर्योधन जहाँ जाना चाहता वहाँ दीवार से टकरा जाता और जहाँ फॉरेस्ट देख कर रुकता वहाँ से रास्ता निकलते हुए पाता। इसी तरह हैरान और जेलस होते वो माया भवन देख ही रहा होता है कि रास्ते में वो पहचान नहीं कर पाता कि जिसे वो ज़मीन समझ रहा है वहाँ एक्चुअल में पानी है, और जैसे ही आगे बढ़ने के लिए वो पैर रखता है वो उस पानी में गिर जाता है। द्रौपदी भी वहाँ पास ही खड़ी थी और वो हंसते हुए कमेंट करती है कि अंधे का बेटा अंधा। दुर्योधन जो पहले से ही पांडवों की सक्सेस देख नहीं पा रहा था, द्रौपदी की ये हंसी और ये कमेंट उसके गुस्से को और ज़्यादा बढ़ा देते हैं। वो गुस्से में वापस हस्तिनापुर चला जाता है और वहाँ जाकर शकुनी से कहता है कि शकुनी जल्दी कुछ करे, क्योंकि वो उस घमंडी औरत से बदला लेना चाहता है जिसने उसे अंधे का बेटा अंधा होने का ताना देकर उसका मजाक बनाया। शकुनी तो ऑलरेडी अपनी चौसर गेम की कॉन्स्पिरेसी पर काम कर ही रहे थे, सो वो दुर्योधन को कहते हैं कि वो जाकर धृतराष्ट्र से कहे पांडवों को dicing के लिए इनवाइट करने को। अगर पांडव यहाँ आ गए तो फिर वही होगा जो शकुनी हमेशा से चाहते हैं, और इसके साथ दुर्योधन अपनी हुई इंसल्ट का बदला भी ले सकेगा। कर्ण को मामा शकुनी की ये बात ज़रा भी अच्छी नहीं लगती और कर्ण वहाँ से निकल जाता है। आगे की समरी हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। आई होप यहाँ तक आपको Mahabharat की स्टोरी समझ आ गई होगी। Thank you, thank you very much for your time.